है गाइज गुड़ीवनिंग राम राम सब्सक्राइब को तो कैसे हो दोस्ताब गाइज यहां पे ना अल्वा सिडी राजिस्थान के अंदर एक ऐसा धाबा है जहां पे एक तो चूले की रोटिया मिलती है ताजी ताजी बिल्कुल गरम गरम और दूसरी चीज यहां का घान है बहुत स्वारिस्थ है तीसरी चीज यहां के दाम जो है प्राइज जो है और बहुत कम है कंपेर करें को अधर खाना बहुत ला जवाब है मैंने खुद ने पॉस्नली बहुत सालों से खाता आ रहा हूं और आज जाके इनका वीडियो बनाने का मौका लगा है तो यह मौक अधरा सा सेटाप है लेकिन भीड रहती है स्टैम पर यहां पर यह बता देता हूं खाया है यह जो एरिया देख रहे है यह बाउंडरी है और इसके पीछे यह बस स्टैंड है सामने वो में रोड है जो की बस स्टैंड से भाहर निकाल रहा है उसके जस्स आपको यू टर ल व्यां अंगल जी अब ये 55 साल है ये धाबे को मतलब 55 साल हो गए अंगल जी आपको इसwhat year में start किया था अधर के सब्刁ं आप बहरे ये एक रूपे तो बहुत बड़ी बात हो कि पेट बर गया एक रूपे बना पॉच तो अभी आपको पच्पन लगबग पच्पन एक साल होगे मान ले तो एक तरीके से तो अभी यहां पर रेस्पोंज होए काफी अच्छा भी आ रहे है लोगों की भीड भी है तो ऐसी क्या रोटी सुब़ सुरू से बनते आ रही है अपके शुरू से एक ही ट्रेंड है चुले की चपार तो चली गए अंकल जी पूस्ता हो मैं लोगों से कैसा है और मैं भी खा कर दिखता है तो यहां पर यह भाईया है भाईया आप यह खाना कब से खा रहे हो तो पिछले दो साल ह बाईया है दो साल हो घे और यहां पर आ रहे हो कैसा अंनka खाना है तो ऊचली त्या होना के यहां ग़्या कितनी त्देड मतले कंब प्रवार कहा जो ही हैं अच्छा आप यहां निया अठोर है को क्छ आट ऱानव DF के आधवर ør एन्द्द्द उसता आप उश्तां लिख त है यहां मैं दस दफे खा रहा हूँ अच्छा अच्छा हाँ मज़ार और ठीज जदा सवादार है इस खाने को न दाम प्राइस कैसे हैं हांगे मतलब जो पैसे हैं रीजनेवल हैं कम जादा कैसे हैं मेरे हिसाब से पूरी अलवर में काफी खथ तक हर आदमे अराम से अरेंज क निए पुल्कुल मोग करिए भई आपका खाना थेंक्यू सो मच आ वैभी खाता हूं कैसा खाना है है एक नंबर हो खाना सस्ता और टिकाओ पहले भी खाता चुकर अब कर अब धर हरे तो मतलब घर जे सा खाना है या बिलकुल होटल जैसा है घर जे सखाना है और दाम जो प्राइज है यह कैसा है रीज में पर जाइज है ठीक है एंजोई कीजिए इनके हास से लिखा हुआ मतलब की मैन्यू है तो दाम देखिए आप बालग पनी साथ रुपे मतलब हाइस जो सबजी आए और 45-50 रुपे की है और जो साथा रोटी है और 6 रुपे की है घी से लेते हो तो 8 रुपे की है पापट 10 रुपे के चार्च पंद्रा की और धाही जो है यहाँ पर फुल और हाफ की रेट लेगोई 315 तो अपन आज क्या ओडर करें एक तो अपन मिक्स वेस और 24 ने कहा गा आज खोवा पनीर नहीं खाया किवह खोवा पनीर करो पे ने कहां कि अब आपको पनीर के यह हमारी थालीा है खोआ Пनीर है मैंने फिर्स अब खाया ह Idane कभी और यह हमारी मिक्स वास हो गए ताली एक खोया पनीर है मैंने फिर्स ताइम खा रहा हूँ उसको मैंने खाया निये कभी और यह हमारी मिक्सराइज हो गई यह देखो रोटी देखो कितनी प्रॉपर तरीके से सीक्रिट वागे पीछे से तो आख तो मज़ा ही आजाने वाला है मुझा हागया खाना का बहुत थे हो बात मन किया आज म met आज मैं सदों हमता हूँ लोगों कि रिवीउ थे खाना वागी में स्रान अबता और यह वाईय हमारे धिनेज है, फीनेज है कितने साल हो गई कहने में काम दरते हैं पथीज साल है, क्थीज साल हो गई क्याँ हो मतलब बचकपन से ते मीरती पर गशार काम करें मतलब 이 मेरत, मतलब बचपन से कर रहा मुझा लोगों पर अर्लों को क्राम का TRAFl जोस्तों मैं घर के लिए जाई राता है तो यहां रस्ते में वोप सर्कस पढ़ता है जहां पर है बहुत बढ़ा चब रहा है तो दिखा तो मैं आप को देगो कितना शांदा सजा है अब जो देगे देगे यहां तक ऊपर तक माता सजा दी है और यह आज नवरात्रा है तो हमारी माता जो है विन विन रूपों में आपे नो देवी जो बोलते हैं एक तरीके से वो सजाई है तो अभी कुछ चानों में स्टार्ट हो जाएगा